आप सभी को प्रेम भरा नमस्कार और सभी विद्यार्थियों को बहुत बहुत धन्यवाद। और एग्जाम नजदीक आ रहा है और मन से एकदम अंदर से लग रहा है कि मेहनत कितना करूं, रिजल्ट कितना बढ़िया हो जाए, लेकिन कभी ना कभी अपने आप को मजबूर कर देते हैं नहीं पढ़ने पर। फिर दिमाग पूछता है कौन तरीका से पढ़ें, कैसे पढ़ें, किस प्रकार पढ़ें कि रिजल्ट बढ़िया हो जाए। मतलब दिमाग में एकदम रउआ लोग के कंफ्यूजन बाटे कि पढ़ाई कैसे करें। तो अब इस पर विशेष हम सभी लोग को ध्यान देवे के बाद अब पूरे ईमानदारी से हम सब लोग ध्यान दी, पूरे बढ़िया से ठीक हो जाए, कहीं पर कोई कंफ्यूजन और कोई डाउट ना हो। सभी विद्यार्थियों के लिए एक खास और इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण टॉपिक इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के पूरे के पूरे प्रॉपर्टी जितनी टाइप है, मैं कुछ ही क्षणों में क्या ट्रिक है, क्या याद करने का तरीका है, मैं आप सभी से केवल एक ही गुजारिश करूंगा, शुरू से अंत तक पूरा के पूरा देख लीजिए, कुछ ही क्षण का है और पूरे के पूरे टॉपिक आपके दिमाग में हो जाए। मैं सभी टॉपिक को एक झलक दिखलाना चाहता हूं, मतलब एक गाना सुने, झलक दिखला जा, एक बार समझ गए ना, तो मैं पूरा नहीं बोल सकता हूं। तो अब आप सभी के सामने एक टॉपिक है इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। तो बच्चे लोग एग्जाम में बेहतर परफॉर्मेंस लाने के लिए कितना आप जानते हैं ये जरूरी नहीं, कितना आप दिमाग में अप टू डेट रखते हैं, तो उसके लिए मैं कुछ क्षण में एक आपके दिमाग में देना चाहता हूं। तो ये टॉपिक इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, इसके जितने प्रॉपर्टीज है तुरंत आपका क्लियर हो जाएगा। बच्चे लोग इसमें डोमेन एंड रेंज, बस इसको याद कीजिए, दो नंबर आपका क्लियर हो जाएगा, एक नंबर डोमेन से, एक नंबर रेंज से। बच्चे लोग डोमेन में आप सभी लोग को ध्यान देना है, यहां पर y equal to sine inverse x, तो माइनस वन से बड़ा होता है x अब प्लस वन से छोटा, और एक जमाना सुने हैं एक पर एक फ्री, मतलब जस का तस, माइनस वन से बड़ा होगा x plus one से छोटा। और tan inverse x का ऑल रियल वैल्यू एक पर एक फ्री, कॉट इनवर्स x का भी ऑल रियल वैल्यू। और एक बात आप सुने हैं कि सेक और कॉसेक इनवर्स का तो <laughs> डायलॉग याद रखना है, छोटका से छोटा और बड़का से बड़ा, मतलब माइनस वन से x छोटा होगा और x plus one से बड़ा होगा, ये दोनों के बराबर का भी सिंबल है, बस एक पर एक फ्री। तो अब x उसके बाद लेस देन माइनस वन और ग्रेटर देन प्लस वन, मतलब एक पर एक फ्री। और इस प्रकार हम सभी लोग डोमेन को देख पाए।
अब बारी आया रेंज का, जिसे आप परिसर या परास बोलते हैं। ये तो और आसान है, एक पर एक नहीं दो दो फ्री, मतलब टोटल एक याद कीजिए तीन याद होगा। देखिए कैसे, y equal to sine inverse x, तो माइनस पाई बाई टू से बड़ा और बराबर होगा बाई, अब पाई बाई टू से छोटा। सेम यही आइटम टेन वाला में लिखी। अब बताइए यहां पर आपके पास pi by two minus pi by two से प्लस पाई टू जस का तस लिख दी। सेम यही आइटम आप कहां लिखिए तो कॉसेक में माइनस पाई बाई टू से बड़ा और बराबर होगा बाई, अब पाई बाई टू से छोटा। हाँ, अब ध्यान देना है, तुरंत यहां पर जब टेन इनवर्स देखे मेमोरी बोलेगा सर एक काम गड़बड़ हो गया। अरे चेला का गड़बड़ हो गया, माइनस नब्बे आप प्लस नब्बे का मान अगर रखेंगे तो टेन में अपरिभाषित होता है 90 डिग्री का अनडिफाइंड आएगा। इसका मतलब इसको हटा देना है, मतलब बराबर के सिंबल इसमें नहीं देंगे, बस ये दोनों में यही अंतर है। अब आपसे पूछा जाए कि इसका क्या होगा, तो कि सर जानते हैं यहां पर माइनस नब्बे से माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू जाने में बीच में जीरो डिग्री आता है, और बीच में जो जीरो डिग्री आएगा ना उतना पर कॉसेक का मान अपरिभाषित होता है। इसका मतलब माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बीच में y not equal to zero लगा दे। बताओ एक पर कितने फ्री मिला, तो दो फ्री। बस अगला झलक याद कीजिए, आपका दो और याद हो जाएगा। जैसे जीरो से बड़ा होगा और बराबर होगा बाई और पाई से छोटा, यही सेम आइटम जीरो से बड़ा और बराबर होगा बाई और पाई से छोटा, जीरो से बड़ा और बराबर होगा बाई और पाई से छोटा, और इस सब में बराबर ले लेंगे। अब चला एक बात आप सभी लोग को मेमोरी में आ गया होगा कि सर यहां पर जो आप इससे लिखे इक्वल का सिंबल ई होगा, अरे चेला नहीं होगा, नहीं होगा, इसको हटा दो, इक्वल का सिंबल नहीं लगाएंगे क्योंकि कॉट जीरो और 180 पर अपरिभाषित होता। इतना के बाद जब आप आगे देखते हो तो इसमें से जीरो से 180 जाने में बीच में पाई बाई टू मिलेगा, पाई बाई टू जीरो से 180 में जाने में बीच में पाई बाई टू मिलेगा, इस पर अपरिभाषित होता है सेक का मान, इसलिए यहां y not equal to pi by two. तो इतना सारा जब आप याद कर लिए तो आपका एक नंबर डोमेन से और एक नंबर आपका रेंज से एकदम दिल में बस जाए। अब इतना के बाद चलते हैं टाइप वन।
फार्मूला क्या गजब का है। देखो ये सब में मान x होगा, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं, लेकिन हाँ इसका मान यहां साइन इनवर्स साइन x तभी होगा जब x का वैल्यू माइनस वन से बड़ा होगा x plus one से छोटा। इस कॉस इनवर्स कॉस x तभी होगा जब माइनस वन से बड़ा होगा x plus one से छोटा। यहां tan tan inverse x तभी होगा जब x belongs to all real value, यहां भी x तभी होगा जब x belongs to all real value. यहां आपके पास तभी होगा जब x छोटा होगा माइनस वन से और x बड़ा होगा प्लस वन से। यहां कॉसेक कॉसेक इनवर्स x तभी होगा जब x छोटा होगा माइनस वन से और x बड़ा होगा प्लस वन से। तब तो आप सभी लोग को लग रहा है कि सर डोमेन याद करेंगे, इसका कंसेप्ट क्लियर। अरे हाँ भाई, टाइप वन क्लियर, ज्यादा टाइप नहीं है, सब मिला के दस टाइप है, याद कर लो, गर्दा मच जाएगा। अब आपके पास अगर टाइप दो की बात करते हैं तो इसमें भी आपका x होगा, लेकिन यहां माइनस पाई बाई टू से बड़ा होगा बाई, सॉरी हाँ, अगर यहां पर एंगल में x दे दिया तो ऐसे हम लोग बाई ही लिखते थे, लेकिन अब यहां पर एंगल में x, जैसे y equal to sine inverse x दे दिए, इनवर्स में उधर तो साइन आपके पास y इक्वल टू एक्स, तो साइन के बगल में y रहता था तो यहां y लेते, लेकिन साइन के बगल में x दे दिया तो x लेंगे, क्योंकि साइन के बगल वाला को एंगल बोलते और साइन इनवर्स के बगल वाला आर्गुमेंट होता है। तो साइन के बगल में x है तो यहां x, तो यहां हम लोग y अगर दे दिए तो यहां पर हम लोग का y होगा, अगर x रहता तो x होगा, माने यहां पर एंगल के फॉर्म में x है। अब cos इनवर्स cos x, तो यहां x लिखेंगे, जीरो से बड़ा होगा x, अब पाई से छोटा और बड़ा। tan इनवर्स tan x, कुछ नहीं वही x होगा और माइनस पाई बाई टू से बड़ा होगा x अब प्लस पाई बाई टू से छोटा, बराबर का सिंबल नहीं है। इसमें आपके पास x होगा, इसका मान जीरो से बड़ा होगा x पाई से छोटा होगा। इसमें भी x होगा और यही सेम आइटम जीरो से बड़ा और बराबर होगा x अब पाई से छोटा, और यहां पर x not equal to pi by two हो। अब इस साइन इनवर्स वाला जस का तस लिख दीजिए, zero sorry minus pi by two से बड़ा और बराबर होगा x अब प्लस पाई बाई टू से छोटा, और x not equal to zero. इस प्रकार आपसे मेन आप सभी लोग को यही ध्यान में रखना है, एक कभी यूज करेंगे उस समय आप सभी लोग को मेमोरी में होना चाहिए। दो टाइप के लिए। अब बच्चे लोग हम लोग चलते हैं तीसरे टाइप पर।
ये तो साइन इनवर्स के फॉर्म में लिखे हैं, लेकिन इसमें है क्या, यही तो गजब की चीज है। तो इसमें साइन इनवर्स एक्स दे दिया, तो इस साइन का साढ़ू कौन लगा, कॉसेक इनवर्स। अरे क्लास टेंथ में पढ़े हो ना, तो साइन इनवर्स एक्स तो cosec inverse one by x आ जाएगा, कॉस इनवर्स एक्स तो sec inverse one by x, tan का रिसिप्रोकल क्या हो जाएगा, तो कॉट इनवर्स आपके पास वन बाई एक्स। अब इतना के बाद अब बताइए टेन इनवर्स तो कॉट इनवर्स में कॉट तो टेन इनवर्स आपके पास वन बाई एक्स, सेक का उल्टा cosec inverse, sorry cos inverse, cos inverse one by x, अब कॉसेक दे दिया तो साइन इनवर्स आपके पास वन बाई एक्स। मतलब आप खुद देखिए इसका इससे कनेक्शन है, इसका इससे और इसका इससे, बस टाइप थ्री क्लियर। अब बच्चे टाइप फोर जब आप देखोगे तो आपका मेमोरी एकदम क्लियर, कुछ कहना ही नहीं है। Sine inverse x plus cos inverse x equal to pi by two, pi by two, pi by two, एकदम मेमोरी में भना भन आ जाएगा। इतना के बाद जब आप आगे बढ़ोगे तो थोड़ा सा अगले पॉइंट पर ध्यान दीजिए। अब आपके पास चौथा के बाद आ गया पांचवा नंबर, एक गजब का फॉर्मूला है, इसको एकदम मेमोरी में परमानेंट आप सभी को सेट रखनी। कैसे सेट रखोगे? अरे कुछ नहीं करना है, साइन इनवर्स माइनस एक्स तो minus sine inverse x, cos inverse minus x तो कुछ नहीं, pi minus cos inverse x, tan inverse minus x तो minus tan inverse x, cot inverse minus x तो pi minus cot inverse x, sec inverse तो pi minus sec inverse x और कॉसेक इनवर्स तो माइनस कॉसेक इनवर्स आपके पास एक्स। एकदम ये सब का झलक एक, तो आप मेमोरी में सेट रखिए कि यहां पर ए तीनों एक बार यहां पर कॉस इनवर्स माइनस एक्स को पाई माइनस, फिर कॉट इनवर्स माइनस एक्स को पाई माइनस और सेक इनवर्स, अब बाकी सब में केवल माइनस होता है, तो इस बात पर भी ध्यान देनी। अब पांचवा के बाद आपके पास छठा नंबर प्रॉपर्टी। अब यहां से चला एकदम लाजवाब है, याद करने में कोई भार नहीं। ये वाला जो फॉर्मूला है ना, ये दो दो फॉर्मूला बनाता है, ये दोनों बनेगा साइन इनवर्स के रूप में। लेकिन अब विशेष एक बात ध्यान देना है कि यहां पर एक बार तो टू <coughs> साइन इनवर्स के रूप में, तो साइन एक्स को जब एक्स मानता है तो root under one minus x square आएगा। और जब कॉस एक्स को अगर आप कॉस इनवर्स के रूप में देख रहे हैं तो कॉस थीटा को एक्स मानेगा तो पुनः two x root under one minus x square आएगा। बस बस इतना के बाद टेन इनवर्स के रूप में तो साइन इनवर्स तो होगा ही, लेकिन टू टेन तो two x one plus tan square तो यहां एक्स स्क्वायर, क्लियर हो गया। टू कॉट इनवर्स एक्स तो साइन इनवर्स के रूप में तो होगा ही, टू कॉट थीटा तो two x by one plus cot square तो यहां एक्स स्क्वायर। बस इस प्रकार टाइप सिक्स क्लियर हो गया। अब टाइप सिक्स के बाद टाइप सेवन की बात आती है। बस तो इसमें आप सभी लोग ध्यान दीजिएगा, यहां पर सब का सब कॉस टू थीटा है तो सब में कॉस इनवर्स तो लगेगा ही, सब में कॉस इनवर्स लगेगा। चला ये बगल में फॉर्मूला याद करने में आसान हो, कैसे मेमोरी में सेट करना है इसके लिए बता रहा हूं। अब आप सभी लोग के पास वन माइनस टू साइन square तो टू आपके पास एक्स स्क्वायर आ जाएगा, टू कॉस स्क्वायर तो टू एक्स स्क्वायर आ minus one, one minus tan square तो one minus x square, one plus tan square तो वन प्लस एक्स स्क्वायर। एकदम मेमोरी में सेट होना चाहिए। कॉट स्क्वायर माइनस वन तो x square minus one, cot square plus one तो एक्स स्क्वायर प्लस वन, मतलब एकदम एक झलक आप देखिए और टनाटन ठीक कीजिए। सातवां के बाद आठवां नंबर क्या गजब का है, यहां पर टेन के रूप में है तो आपके पास टेन के रूप में तो जाएगा, लेकिन टू टेन तो टू आपके पास x, one plus, sorry one plus नहीं, यहां माइनस होगा, आप यहां गलत सोच रहे हैं, यहां माइनस होगा, वन माइनस टेन स्क्वायर तो वन माइनस एक्स स्क्वायर आ जाएगा। अब आपके पास कॉट टू थीटा तो cot square theta minus one by इतना दे दिया, तो कॉट स्क्वायर आपके पास इतना दे दिया है, तो कॉट इनवर्स आपके पास यहां पर विशेष ध्यान देना है, cot square theta minus one तो x square minus one by two x. हाँ चला, एक बात यहां पर वाला इस फॉर्मूला को और उसके बाद आप सभी लोग को बताया गया है तो यहां पर ए फॉर्मूला को, ये दोनों पर विशेष ध्यान दें। यहां भी टू टेन इनवर्स एक्स है तो यहां साइन इनवर्स के रूप में तो two x by one plus x square, और यहीं पर आप देख रहे हैं तो ये टेन इनवर्स के रूप में तो two x by one minus x square, plus लग गया तो साइन इनवर्स माइनस है तो टेन इनवर्स, इतना ध्यान देना है। इतना के बाद जब मैं अगले लाइन पर बढ़ रहा हूं तो sine three theta equal to three sine आपके पास theta minus four sine cube theta, तो साइन इनवर्स थ्री साइन तो three x minus four sine cube तो फोर आपके पास एक्स क्यू।
अब थ्री कॉस इनवर्स एक्स, तो cos inverse four cos cube तो four x cube minus three cos theta तो थ्री आपके पास एक्स आ जाएगा। अब tan three theta equal to, तो tan inverse three tan theta तो थ्री एक्स माइनस टेन क्यू तो x cube one minus three tan square theta तो थ्री आपके पास एक्स स्क्वायर आ जाएगा, one minus three x square. और इस पैटर्न के माध्यम से आप नौ का नौ कंसेप्ट क्लियर कर लिए। बच्चे जब आप इतना सोच लेते हैं तो अब आपके सामने लास्ट दसवां नंबर आ गया, इतना एकदम सेट कर ले गर्दा मच जाएगा। तो sine inverse x plus sine inverse y, तो इसका sine inverse x root under one minus y square plus है तो प्लस में अब y root under one minus x square. Sine inverse x minus sine inverse y, तो sine inverse x root under one minus y square minus y root under one minus x square. मतलब एक बार x तो root under one minus y square, फिर पहल का बाहर अंदर दूसर का बाहर। अब प्लस था तो प्लस में, माइनस है तो माइनस में। कॉस इनवर्स आ गया तो x बाई, अब प्लस है तो माइनस लिखो one minus x square into one minus y square. अब माइनस है तो प्लस में, तो कॉस इनवर्स एक्स बाई अब plus root under one minus x square into one minus y square. अब इतना के बाद tan inverse x plus tan inverse y, तो tan inverse x plus y बटा वन माइनस एक्स वाई, और tan inverse x minus tan inverse y, तो tan inverse x minus y बटा वन प्लस एक्स वाई। मतलब प्लस था तो ऊपर प्लस नीचे माइनस, माइनस था तो ऊपर माइनस नीचे प्लस। इतना जब आप कर ली तो अब cot inverse x plus cot inverse y, तो कॉट इनवर्स एक्स वाई अब प्लस है तो माइनस वन, यहां बाई प्लस एक्स, और cot inverse x minus cot inverse y, तो cot inverse x y minus है तो प्लस वन, अब बाई माइनस एक्स। कई लोग पूछता है sir y plus x, x plus y नहीं लिख सकते, लिख सकते, लेकिन दोनों फार्मूला को एक जैसा मैं सेट करना चाहता था। एक बार सटा के और एक बार हटा के लिखे।
अब tan inverse x plus tan inverse y plus tan inverse z, तो tan inverse x plus y plus z minus x into y into z बटा one minus x y minus y z अब माइनस जेड एक्स। और इस प्रवृत्ति के पूरे के पूरे फार्मूला को हम सभी लोग सीखते हुए और पूरे बढ़िया से ईमानदारी से, देखिए एक झलक है, और जब भी अगर आप फार्मूला भरे पूरे बढ़िया से आप दिमाग में आप सेट कर लीजिए। याद करने का बेहतरीन टिप्स कि जब फार्मूला को आप याद करते हैं और याद नहीं होता है तो पूरे फार्मूला को एक बार आप पेज पर लिख दीजिए टैबलेट के जैसा। सुबह शाम दोपहर दो दिन तीन तीन टैबलेट ले लेना है, समझ गए ना? एक सुबह में, एक शाम में, एक दोपहर, तीन टैबलेट। उसके बाद अगले दिन भी तीन टैबलेट मार दीजिए, एकदम आपका ठीक हो जाएगा, कहीं पर कोई दुख दिक्कत कोई तकलीफ नहीं होने वाला है। तो हमें उम्मीद था कि आप सभी लोग पूरे बढ़िया से, जिनको याद है तो आप ये भी लिखिएगा कि ये सर पूरा के पूरा याद है, याद नहीं है तो ये बताइएगा कि यहाँ सर और किस प्रकार, कौन टॉपिक किस प्रकार, तो सब चीजों पर हम लोग विशेष और विधिवत तरीके से ध्यान दें। बहुत बहुत धन्यवाद। और इस तरह की आप सभी लोग पूरे बढ़िया से अपने एग्जाम पर धीरे धीरे करते हुए अभ्यास करते जाइए और अपने कंसेप्ट लेवल को इंप्रूवमेंट करते जाइए। बहुत बहुत धन्यवाद।